जय हिंद एवरीवन। upsc prelims 2024 और आगे के लिए भी हम एक प्रॉपर मैप सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं। मैप्स के थ्रू हम सारा वर्ल्ड ज्योग्राफी, इंडियन ज्योग्राफी और इंटरनेशनल रिलेशंस को कंप्लीट करने वाले हैं। पेपर के लिए ऑलमोस्ट सारी कंट्रीज जो एक से दो साल के बीच में न्यूज में थी उनकी सारी की सारी ज्योग्राफी हम डायरेक्टली पढ़ेंगे और उससे रिलेटेड जो भी फैक्ट्स हैं, चाहे एनवायरमेंट, इकोनॉमी के, जो हमारे एग्जाम में डायरेक्टली हेल्प करने वाले हैं, वो हम कवर करने वाले हैं। इस तरीके से मैंने मैप्स को ड्रॉ किया है और सारे मैप्स को हम इतने डिटेल में समझेंगे, एक एक फैक्ट वहां का, कि हमारे upsc के ज्योग्राफी, लोकेशन और IR के क्वेश्चंस सही हो जाएं। एक इसराइल का मैप ये है, इसके अलावा हम पूरी अफ्रीका सीरीज, यूरोप सब कवर करने वाले हैं। आप देख सकते हो इस तरीके से मैप्स बना बना करके पूरे तरीके से सारे इंपॉर्टेंट ज्योग्राफिकल फैक्ट और IR के फैक्ट्स लिख के हम स्टार्ट करने वाले हैं प्रॉपर सीरीज। तो आज का जो वीडियो है वो पहले इसराइल पे होगा। इसराइल को आज हम डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में। तो चलो पहले हम इसराइल की ज्योग्राफी से शुरू करते हैं। तो देखो, इसराइल के हम सबसे ऊपर चलते हैं तो हमें देखने को मिल रहा है सी ऑफ गलीली, जिसको किनरेट भी बोलते हैं। ये सबसे बड़ा और सबसे इंपॉर्टेंट फ्रेश लेक है इसराइल का। वाटर सप्लाई, अगर कोई भी इसराइल का वाटर क्राइसिस होगा या वाटर सप्लाई की बात है तो वो सी ऑफ गैलीली से जुड़ा है। किनरेट नाम अगर upsc पूछ लेता है या कोई भी वनडे एग्जाम कहीं पर भी आता है तो ये वीडियो डायरेक्टली आपको हेल्प करेगा वो सारी चीजें याद करने में। तो ये सारे फैक्ट्स ध्यान से ज्यादा नोट कर लो, मैं आगे चल के इनकी पीडीएफ्स भी शेयर कर दूंगा। सो ध्यान से इस वीडियो को देखना, ठीक है। इसके नीचे हम आते हैं किनरेट के नीचे, तो हमें माउंट हेरमन दिखता है। ये एक इंपॉर्टेंट माउंटेन है इसराइल में। उसके नीचे आप देखोगे तो गोलन हाइट्स हैं। गोलन हाइट्स इसराइल और सीरिया को सेपरेट करती हैं। गोलन हाइट इंपॉर्टेंट लोकेशन हमें याद होनी चाहिए। फिर हम देख रहे हैं वेस्ट बैंक, जो हमारा पैलेस्टीन एरिया है, इसको वेस्ट बैंक कहते हैं। और इसराइल और वेस्ट बैंक के बीच में जो जोन है, मैंने जो लाइट ब्लू कलर से मार्क किया है, ये सीम जोन कहते हैं इसको। ये एक एरिया है जो बाउंड्री की तरह है between Israel and West Bank. यहीं पर हमें जेरूसलम देखने मिलती है, जो अब्राहमिक रिलीजन्स की बहुत इंपॉर्टेंट जगह है और काफी डिस्प्यूट में रहती है। यहीं पर हमें ऑलिव माउंटेन्स भी देखने को मिलते हैं। और वेस्ट बैंक और जॉर्डन के पास हमें यहाँ जॉर्डन वैली दिखती है, तो इस एरिया को हम जॉर्डन वैली कहते हैं। नीचे आते हैं हम और तो जुडाइयन माउंटेन्स मिलते हैं हमें देखने को, और उसके नीचे हमें डेड सी मिलता है। और डेड सी और जुडाइन माउंटेन के पास का जो एरिया है ये है नेगेव डेजर्ट। और फिर नीचे हम और आते हैं तो इजिप्ट और इसराइल के बीच है सिनाई पेनिनसुला। जो गल्फ, हमें इजिप्ट के पास से, रेड सी के पास से गल्फ जाता है ना, जहां से पूरा वर्ल्ड का ट्रेड होता है, ये उस एरिया का ही एक हिस्सा है, इसको हम सिनाई पेनिनसुला कहते हैं।
ऊपर आते हैं गाजा। गाजा अभी बहुत न्यूज में है क्योंकि गाजा में ही अटैक चल रहा है हमास वाला। सो, यहाँ पर तीन मेजर क्रॉसिंग्स हैं, करेम क्रॉसिंग, एरेज क्रॉसिंग और रफा क्रॉसिंग। रफा क्रॉसिंग जो है वो इजिप्ट के कंट्रोल में होती है। तो ये जो है देखेंगे अगर आप तो मेजर लोकेशंस हैं जो ज्योग्राफिकली इसराइल से UPSC, एसएससी, स्टेट पीसीएस कहीं पर भी पूछी जा सकती हैं। तो ये वो मेजर लोकेशंस हैं जो इसराइल के बारे में पूछी जा सकती हैं। इसके अलावा एज सच कोई खास क्वेश्चन यहाँ से इस पे नहीं बनेगा। अब हम थोड़ा समझते हैं कि इसराइल से रिलेटेड और क्या चीजें पूछी जा सकती हैं। तो चलो हम थोड़ा इन चीजों पे ही अब डिस्कस करते हैं। सबसे पहला है हमारा बाल्फोर डिक्लेरेशन। देखो नाइनटीन सेवेंटीज के टाइम, सेवनटीन के टाइम पर ना जो ब्रिटिशर्स थे तो एक बाल्फोर डिक्लेरेशन आया था जिसके तहत ये कहा गया था, यहाँ पर ब्रिटिश फॉरेन पॉलिसी का रोल था कि जो पैलेस्टीन है वो ज्यूज के लिए होम होना चाहिए। इस बात को हम किस चीज में कहते हैं, बेल्फोर डिक्लेरेशन में। तो जब भी बेल्फोर डिक्लेरेशन क्वेश्चन में पूछा जाएगा तो उससे रिलेटेड यही क्वेश्चंस आएंगे कि किस कंट्रीज के बीच था या इसका पर्पस क्या था। स्टेटमेंट बना के हो सकता है upsc पूछ ले, Jews as having national home in Palestine is provided in Balfour Declaration, क्या स्टेटमेंट सही है या गलत। तो इस तरीके से क्वेश्चन बन सकते हैं। इसके बाद six day war. Six day war कब हुआ था? 1967 में हुआ था, जब इसराइल की फोर्सेस ने गोलन हाइट्स पर कब्जा किया था, सीरिया से उसको ले लिया था फाइट करके। अभी हमने देखा गोलन हाइट्स के बारे में, यह है गोलन हाइट्स और इसी वजह से ये गोलन हाइट्स इतनी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब इसके बाद आता है कैंप डेविड अकॉर्ड। ये हुआ था 1978 में। ये एक ट्रीटी की तरह थी पीस क्रिएट करने की, यूएस ने मीडिएट किया था इसको, इसराइल और उसके नेबरहुड में जो भी प्रॉब्लम्स थी उसके बारे में। कैंप डेविड अकॉर्ड किस लिए था? एक वर्ड में कहें तो पैलेस्टीनियन प्रॉब्लम को रिजॉल्व करने के लिए था। वो टर्म जो हम देते हैं वो ये था, पैलेस्टीनियन प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए कैंप डेविड अकॉर्ड आया था। इसके बाद 78 में ये हुआ, अब वर्ड्स को फ्लिप कर दो तो 87 में हमास का क्रिएशन हुआ। हमास को फाउंड किया गया था 1987 में। हमास का जो मेन पर्पज है वो यही रहा है कि अगेंस्ट इसराइल इनकी सारी पॉलिसीज मोटिवेटेड थी और यूएस का जो सपोर्ट है उसके अगेंस्ट पे थी। सो एक रेडिकल इस्लामिक ग्रुप है ये भी। इसके बाद आते हैं हम ओस्लो अकॉर्ड्स पे। यहाँ पर इसका सिंपल सा फंडा है, 1993 में ओस्लो अकॉर्ड ने यह कहा कि जो पैलेस्टीन और इसराइल है वो रिकॉग्नाइज करेंगे एक दूसरे को एज ए स्टेट। इसराइल का इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस है और पैलेस्टीन का भी सेम प्लेस पर, और दोनों ही कंट्रीज वायलेंस नहीं करेंगी। इसके लिए आप ओस्लो अकॉर्ड आए थे, एक तरह की पीस ट्रीटी है जो अभी रिसेंट वॉर में एक तरह से टूट गई। तो यही सारी इंपॉर्टेंट चीजें हैं। इसके बाद एक चीज और हमें समझना है, डी हाइफनेशन पॉलिसी क्या है इंडिया की। देखिए, इसराइल से जब तक हमारे डायरेक्टली रिलेशंस नहीं बने थे ना, तो इंडिया की जो फॉरेन पॉलिसी थी वो किस पर फोकस थी, वो प्रो पैलेस्टीन थी। बाद में इंडिया इसराइल के रिलेशंस भी काफी अच्छे हुए, तो एक डी हाइफनेशन पॉलिसी बनाई इंडिया की। ये पॉलिसी ये कहती है हम बैलेंस करेंगे दोनों के रिलेशंस को। ना तो हम इसराइल सपोर्टर हैं, ना हम पैलेस्टीन सपोर्टर हैं। हम एरिया में पीस चाहते हैं और दोनों ही कंट्रीज के साथ इंडिया एक बेटर रिलेशन चाहता है। हम कह सकते हैं ये एक ऑफशूट है नाम का, नॉन अलाइन मूवमेंट का। तो ये चीज है। इसके बाद एक टर्म और है जो थोड़ा हमें पता होना चाहिए जिसके बारे में, वो है open air prison. Open air prison जो है ये टर्म दिया गया है पैलेस्टीन में के जो रेफ्यूजीज हैं उनके लिए, कि जिस तरह से अभी इसराइल अटैक कर रहा है तो उनको कहीं जाने की, भागने की, एरिया को छोड़कर कहीं जाने की भी जगह नहीं मिल रही है। कोई दूसरी कंट्रीज जो भी हैं वो उनको जगह नहीं दे रही है, रेफ्यूज नहीं दे रही है। तो एक तरह से वहां के लोग जो हैं वो एक तरह से खुले में प्रिजन की तरह ही रह रहे हैं, ना कहीं जाने को है, प्रिजनर की तरह लाइफ है। तो इस टर्म को ओपन एयर प्रिजन दिया गया है। तो बस ये हमारे लिए मेजर चीजें हैं IR की और ज्योग्राफी की जो हमें इसराइल के बारे में जाननी चाहिए। इस वीडियो को आप बार बार देख सकते हो या फिर मैं आगे चल के इसकी पीडीएफ भी शेयर कर दूंगा सारी कंट्रीज की एक साथ। सो, इस एक वीडियो से, छोटा सा वीडियो है, आपके पूरे मेजर चीजें जो इसराइल से रिलेटेड हमारे प्रीलिम्स में, चाहे upsc चाहे स्टेट पीसीएस या कोई भी एसएससी और वनडे एग्जाम्स में क्वेश्चन आ सकते हैं, वो इन्हीं टर्म्स में ऐसे आ सकते हैं। तो बस इस वीडियो को रिवाइज कर लो, आपके जो भी क्वेश्चन इस टॉपिक से आएंगे वो हो जाएंगे। इसी तरीके से पूरा Asia, Africa, Europe, America, world में जो भी मेजर लोकेशंस हैं सबको हम कवर करने वाले हैं इसी तरीके से। आज के वीडियो में हमने इसराइल देख लिया, आगे कुछ भी न्यूज में आता है तो हम फिर से इस टॉपिक को जरूर पढ़ेंगे। तो ये सारी सीरीज मैं बनाता चल रहा हूं, लेकिन बात वही है यार, सपोर्ट मिलना चाहिए। आपका जितना ज्यादा सपोर्ट होगा, जितना ज्यादा शेयर करोगे, लाइक करोगे, उतना मन होता है इस चीजों को आगे बनाते रहने का। तो 1000 लाइक्स का मैं टारगेट दे रहा हूं कि इतने लाइक करो, नया वीडियो फिर हम जल्दी से जल्दी लेकर आएंगे। आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।